Good evening, good evening, good evening, good evening to all of you. Good evening. चलो कल्पना जी आ चुके हैं, बॉलीवुड हिंदी सॉन्ग आ चुके हैं और good evening to all of you. Topic तो आपको पता ही है कि आज हम क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो good evening to everyone. Topic मालूम है ना आज क्या होने वाला है? PYQs के डिस्कशन में आज हम प्लांट फिजियो के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं और इस बार आज के इस सेगमेंट में मैं जो क्वेश्चन लेकर के आया हूँ वो काफ़ी ज़्यादा, मतलब अगर मैं कह दूँ कि 2021 से लेकर के, जी हाँ 2021 से लेकर के 2018 तक के क्वेश्चंस आज के इस सेगमेंट में है। और इन सारे क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद हम लास्ट में जो एनालिसिस है वो करेंगे कि 2021 से लेकर के 2018 तक के क्वेश्चन पेपर को अगर मैं स्कैन करता हूँ, एक्चुअली देखा है तो 17 तक के क्वेश्चन पेपर्स मैंने स्कैन किए हैं और क्वेश्चन निकाले हैं उसमें से, तो क्या बात समझ में आती है एग्जैक्टली प्लांट फिजियोलॉजी वाले यूनिट को अगर हम देखते हैं, जिसमें से मैंने मेटाबॉलिज्म वाला पार्ट हटा दिया है, जो कि बायोकेमिस्ट्री में आप क्योंकि पढ़ लेते हो ना, तो क्योंकि CSIR के सिलेबस के हिसाब से प्लांट के अंदर भी मेटाबॉलिक पाथवेज आपको पढ़ाने पड़ते हैं, जो कि डेफिनेटली हम बायोकेमिस्ट्री में पढ़ते हैं, तो वाला सेगमेंट हटाने के बाद सिर्फ और सिर्फ प्लांट फिजियोलॉजी के उन सारे टॉपिक्स के ऊपर, जिसमें फोटोसिंथेसिस भी है, जिसमें वो प्लांट वाटर रिलेशन भी है, जिसके अंदर मिनरल न्यूट्रिशन भी है, जिसके अंदर जो है फोटो बायोजेनेसिस भी है, जिसमें स्ट्रेस फिजियोलॉजी भी है, जिसमें नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म भी है, सारी चीज़ें इन सारे सेगमेंट से Reshi ji good evening and thank you for joining the session. Session में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। और uh, तो जैसा मैं आपको बता रहा हूँ कि ये सारी जो चीज़ें हैं, छोटी छोटी बातें हैं, इन सारी चीज़ों को कंसिडर करते हुए, उन सारे क्वेश्चन को मद्देनजर रखते हुए, सॉर्टिंग करते हुए मैंने ये नोटिस किया कि कुछ ऐसे सेगमेंट हैं जो काफ़ी ज़रूरी हैं, कुछ ऐसे सेगमेंट हैं जिनसे 2021 से लेकर के 2017 के बीच में, मतलब कुल मिलाकर के जो भी पाँच साल के क्वेश्चंस हैं, ये आपको देखने को मिल जाएगा कि बहुत ज़्यादा डिटेल, बहुत ज़्यादा डीप जाने की ज़रूरत नहीं है आपको। बहुत सुपरफिशियल प्लांट फिजियोलॉजी पूछी जाती है, बहुत सुपरफिशियल तरीके से यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। एग्जैक्टली सेम ऐसा ही कंक्लूजन हमारा कल के सेशन में भी रहा और कल का सेशन दैट मीन्स हम इकोलॉजी वाले टॉपिक के ऊपर ये डिस्कशन कर रहे थे। तो इकोलॉजी के टॉपिक्स में कितनी डेप्थ चाहिए, क्या जो है नॉलेज चाहिए, ये आपको कल के सेशन से समझा होगा। सिमिलरली आज प्लांट फिजियोलॉजी के ऊपर हम इसी प्रकार का एक डिस्कशन, इसी प्रकार का एक एनालिसिस एट द एंड रखने वाले हैं। दूसरी बात, हमारे हर सेशन जो हो रहे हैं इस चैनल के ऊपर, हमारी कोशिश यही है कि पहले तो महाराष्ट्र सेट के लिए ये एनालिसिस दे दिया जाए, लेकिन याद रखें कि इंडिया का कोई भी SET EXAM हो, सभी में यही स्थिति देखने को मिलेगी, सभी में यही ट्रेंड देखने को मिलेगा। तो ऐसा नहीं है कि मैंने यहाँ एम एच सेट लिखवाया है तो इसका मतलब है कि सिर्फ एम एच सेट वाले बच्चों को फायदा होगा। अगर आप एमपी सेट, आप राजस्थान सेट, आप किसी भी SET EXAM को टारगेट कर रहे हो तो सिलेबस तो यही है, लाइफ साइंस तो यही है, लाइफ साइंस तो बदलेगा नहीं स्टेट के हिसाब से, तो इसलिए काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो भी डिस्कशन हो रहा है, जो भी कंक्लूजन दिया जा रहा है, it will be helpful for all the SET exams. ये आपके भी बहुत काम का है अगर आप महाराष्ट्र से नहीं हैं बट फिर भी अपने स्टेट के SET EXAM को देना चाहते हैं, तो जब आपके सेट के क्वेश्चन पेपर्स हम लेकर के आएँगे, डिकोड करेंगे, तो मैं जानता हूं कि कंक्लूजन यही निकलेगा, same conclusion, there will be no difference, कोई भी खास फर्क नहीं आने वाला, सब कुछ यही रहेगा। सो क्यों ना अब हम इन चीज़ों को आ, हर जगह पर यूज़ करें, इस एनालिसिस को अच्छे से यूटिलाइज करें ताकि हमारा जो आने वाला SET EXAM है उसमें इसका फ़ायदा हो सके, हमारी तैयारी में मदद हो सके। अ, निशा जी का क्वेश्चन एक कमेंट बॉक्स में मुझे दिख रहा है कि सर जूलॉजी बॉटनी सेक्शन में भी बता दीजिएगा। तो जी अगले हफ्ते जब मैं लेकर के आ रहा हूँ यही सेम सीरीज, उसमें हम ये एनालिसिस रखेंगे आपके सामने कि आ, अगर मैं डाइवर्सिटी जैसे टॉपिक्स की बात करूँ तो डाइवर्सिटी जैसे टॉपिक्स में से क्या-क्या सिचुएशंस निकल करके आती हैं, क्या-क्या टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट निकल करके आते हैं। और अभी तक का अगर मैं ट्रेंड देखूँ महाराष्ट्र सेट का, तो डाइवर्सिटी वाले सेगमेंट पर ठीक-ठाक फोकस किया जाता था, लेकिन अब तो सिलेबस बदला है, अब तो चीज़ें थोड़ी बहुत चेंज हुई हैं, तो उसका भी असर दिखेगा, राइट। सो वो सारे बच्चे जो सेशन में आ चुके हैं, लाइक नहीं किया है, सिर्फ सेशन को देख रहे हैं, लाइक भी कर दें। और आइए शुरुआत करें आज के सेगमेंट की। आपका ज़्यादा समय भी नहीं लेना है, प्रांशु सर भी आपके साथ हैं, पढ़ा रहे हैं आपको, और सर का सेगमेंट भी काफ़ी ज़रूरी है। और डेफिनेटली आप क्योंकि SET EXAM के लिए जो है इच्छा रखते हैं, SET EXAM क्वालिफाई करना चाहते हैं, so this segment is also important for you. और लीजिए, ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए आप सभी को पहला सवाल ये रहा।
अच्छा, आप लोगों ने शायद एमपी सेट का भी लेकर के आएँगे। जी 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 शीला जी, जब मैंने ये बात कही तो मेरा इंटेंशन है कि मैं सारे सेट की बात कर रहा हूँ, मैं एमपी सेट की भी बात कर रहा हूँ, मैं राजस्थान सेट की भी बात कर रहा हूँ, मैं सारे ही SET EXAM की बात कर रहा हूँ, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट तक, वेस्ट बंगाल तक सभी की बात कर रहा हूँ। तो चलो फटाफट बताना शुरू, काम शुरू और जवाब देना शुरू करें आप। Chlorophyll B is distinguished from chlorophyll A. Chlorophyll B को ए से डिस्टिंग्विश किया जा सकता है किस बेसिस पर? अब ये बात जब आप different types of photosynthetic pigments पढ़ते हो तब आपको बताया जाता है। Different types of photosynthetic pigments पढ़ने के दौरान ये सेगमेंट आता है और ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, काफी आसान क्वेश्चन, इसमें कोई टफ वाली बात नहीं है, है ना। Formyl group, methyl group, methyl group, formyl group. अब यहाँ सीक्वेंस ध्यान रखना है कि पहले बी है और फिर बाद में ए है, तो क्योंकि पहले बी है और बाद में ए है तो थोड़ा सा आप इस बात को लेकर के सतर्क रहेंगे, है ना जी। पहले बी है, बाद में ए है, सी होगा, कई लोग सी के साथ जा रहे हैं, देखिएगा। तो देखो मैं रेफरेंस के लिए इमेज भी लेकर के आ गया आपके लिए, ताकि आपको ये बात पता चले। अगर आपको नहीं मालूम है तो एटलीस्ट इस तरीके से आपको इसका अंदाजा हो जाए। तो क्लोरोफिल ए जो है, क्लोरोफिल ए के अंदर आपको मिथाइल ग्रुप देखने को मिलेगा, सी एच थ्री वाली सिचुएशन देखने को मिलेगी। और वहीं पर अगर आप क्लोरोफिल बी की बात करोगे तो क्लोरोफिल बी के अंदर एक तो ऑक्सीजन का एडिशन हो जाता है और हाइड्रोजन कम हो जाता है, काइंड ऑफ ऑक्सीडेशन हो जाता है, तब जाकर के ये वाली फॉर्म आती है। क्लोरोफिल ए से ही बी बनता है, है ना। तो अब पहले chlorophyll B is distinguished from chlorophyll A by having a dash group in a place of this. तो जाहिर सी बात है methyl group at a place of formyl, या अगर formyl group at the place of methyl, so C is the correct answer, है ना। चीजें बड़ी सिंपल है, थोड़ा सा ट्रिकी इन्होंने करने की कोशिश की है। ट्रिकी इस प्रकार से है कि बी अलग कैसे है, है ना। तो बी अलग ऐसे है कि क्लोरोफिल ए से अगर आप कंपेयर करोगे, क्लोरोफिल ए में मिथाइल ग्रुप होता है, so having a Formyl group perfect instead of methyl. That's it, this is the correct answer. So C is the correct answer, है ना। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, बस समझने की देरी है। और, कॉन्सेप्ट आने के बाद जो दूसरा सेगमेंट काफी जरूरी हो जाता है, जी हाँ, जो दूसरा सेगमेंट काफी जरूरी हो जाता है वो हो जाता है कि भाई क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट के हिसाब से जवाब देना, है ना। ओके, एसिटाइल फॉर्माइल बात ही खत्म हो गई, फॉर्माइल एसीटोन बात ही खत्म हो गई, तो दो में से ही जवाब था और दो में से ही आपका जवाब आ गया। ठीक है, डन। तो इस जगह पर आप क्या भरोगे, फॉर्माइल इंस्टेड ऑफ मिथाइल, करेक्ट। शाबाश, आगे बढ़ो, अगला क्वेश्चन देखो। अब ये भी क्वेश्चन है, काफी सिंपल क्वेश्चन है, काफी आसान क्वेश्चन है। कई बार जब आप इन सब चीजों को पढ़ रहे होते हो तो ये सारी छोटी-छोटी बातें हैं जो हाईलाइट कराई जाती हैं, ठीक है। ओके, चलो अब ध्यान से देखना। सल्फर दे रखा है, जिंक दे रखा है, मैग्नीशियम दे रखा है, मॉलिब्डेनम दे रखा है और सामने कुछ बायोमोलिक्यूल दे रखे हैं, उनके अंदर ये पाया जाता है कि आपसे पूछा जा रहा है। क्लियर? और आपको आइडेंटिफाई करना है। देखो, मिथ्योनिन के अंदर सल्फर पाया जाता है। अगर आपने टाइप्स ऑफ अमाइनो एसिड्स पढ़े हैं तो उसके अंदर सल्फर कंटेनिंग अमाइनो एसिड्स के लिस्ट में मिथ्योनिन आता है। चलो किसी को यह भी नहीं पता, लेकिन ये तो पता है ना मैग्नीशियम क्लोरोफिल के साथ होता है। मैग्नीशियम सेंटर के अंदर पोरफायरिन रिंग वाले, जो टेट्रापायरोल रिंग्स उनके सेंटर में है ना। तो अब इसके हिसाब से अगर कुछ बन सके तो बात बन जाए मेरे हिसाब से। ए के साथ थ्री का कॉम्बिनेशन दो जगह पर है, दो ऑप्शन तो चले गए, और फिर जो है सी के साथ ए का कॉम्बिनेशन, सी के साथ ए का कॉम्बिनेशन एक ही जगह पर है, और ये आपका जवाब आ गया। दैट्स इट, सिंपल क्वेश्चन। तो बात इतनी सी है कि भाई ऐसे ऐसे सवाल आते हैं, थोड़ी सी जानकारी, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि अगर आपने लगातार पढ़ाई नहीं की है तो हो जाएगा, जी नहीं, आपको स्टडी के टच में होना चाहिए। और अगर आप स्टडी के टच में हैं, अगर आप तैयारी में लगे हुए हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको बहुत गहरा नॉलेज हो, बहुत डीप जानकारी हो, बट अगर आप स्टडी के कंटिन्यूअस टच में हैं तो भी आप इस प्रकार के सवाल लगा सकते हो। ठीक है, लगिए अगला क्वेश्चन देखिए। मैंने कोशिश की है कि specially for all those questions जो कि बार बार रिपीट हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब आप बात करेंगे फाइटो हार्मोन्स की, प्लांट हार्मोन्स की, अरे वाह, बहुत बढ़िया अश्विनी जी। तो मैंने देखा कि प्लांट हार्मोन एक बहुत हॉट टॉपिक है, हर साल हर हर पेपर में इससे क्वेश्चन है, और क्वेश्चन भी बहुत रॉकेट साइंस वाले नहीं हैं, आसान वाले हैं। आपके सामने सैंपल ऑलरेडी आप देख ही रहे हो, है ना। तो अब ये तो काफी आसान क्वेश्चन आया। ऐसे ही हर साल क्वेश्चन आते हैं भाई, आर्टिफिशियल राइपनिंग बनानास के लिए जो हार्मोन यूज कर लिया जा सकता है वो कौन सा, इथाइलिन ही हो सकता है, गैशियस हार्मोन, राइपनिंग हार्मोन के नाम से जानते हो। ऐसे ही अगला सवाल आप देखो। अच्छा, अगला सवाल से जाने से पहले राजस्थान सेट की एग्जाम की तैयारी को लेकर के हमारी एक नई बैच आ रही है 20 तारीख से, है ना, ट्वेंटियथ दिसंबर से। तो अगर कोई राजस्थान सेट की तैयारी करना चाहता है, साथ ही साथ अगर महाराष्ट्र सेट या फिर एमपी सेट की तैयारी करना चाहता है, मध्य प्रदेश सेट की या फिर नॉर्थ ईस्ट सेट की, तो सभी के लिए एक मास्टर बैच हमने प्लान किया है और वो मास्टर बैच शुरू हो रही है। तो आप इस मास्टर बैच का हिस्सा बन सकते हो। और आइए अगले सवाल की तरफ लीजिए। अगला सवाल क्या है? Hormone which substitute long photo period required for flowering. मतलब होता यह है कि लॉन्ग ड्यूरेशन का एक्सपोजर, स्पेशली लाइट का एक्सपोजर मिलने पर कुछ पौधों में फ्लावरिंग आ जाती है। ऐसा कहा जा रहा है कि कोई ऐसा हार्मोन बताएँ जो उसका सब्स्टिट्यूट हो सकता है। मतलब मैं धूप में लॉन्ग डे एक्सपोजर दूँ या उस हार्मोन को स्प्रे कर दूँ, फ्लावरिंग इंड्यूस हो जाए। ऐसा कोई हार्मोन जो फ्लावरिंग इंड्यूस करा सकता है। और ये बहुत इजी वाला क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, है ना, क्योंकि इस बार की स्टडी जो है टोबैको के प्लांट पे हुई थी जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, और बाद में पता चला था कि एक पर्टिकुलर ऐसा हार्मोन है जो इस प्रकार की एक्टिविटी रखता है, राइट। और डेफिनेटली बहुत बढ़िया, शाबाश, कई लोगों ने एकदम सही जवाब दिया हुआ है। And that is nothing but a gibberellin. Gibberellin कई अलग-अलग सिग्नलिंग्स में, कई सारे जो है डेवलपमेंटल प्रोसेसेस में इंट्रीब्यूट कंट्रीब्यूट करता है। फॉर एग्जांपल अगर आप फोटोमॉर्फोजेनेसिस से भी रिलेटेड बात करेंगे तो वहाँ पर भी जिब्रेलिक एसिड है जो किसी न किसी तरीके से ईटियोलेशन, डी ईटियोलेशन जैसी एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है, ठीक है। तो gibberellic acid is a hormone, plant hormone which is known for this particular behaviour, है ना। ऑक्सिन का काम अलग है, इलोंगेशन, फोटोमॉर्फो या फोटोट्रोपिज्म के लिए रिस्पॉन्सिबल है, साइटोकाइनिन सेल डिवीजन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। जिब्रेलिक एसिड ही एक ऐसा मेंबर है जो कि फ्लावरिंग के लिए बहुत ज्यादा हाईलाइट होता है और जाना जाता है। ब्रासिनोस्टेरॉइड के डाइवर्स तरह के फंक्शन है।
तो एक स्पेसिफिक जवाब देना ब्रासिनोस्टेरॉइड के फॉर्म में ठीक नहीं होगा। सबसे ज़्यादा ठीक और सटीक जवाब जो हो सकता है, वो हो सकता है जिब्रेलिन। ठीक है? अगला सवाल, देखो, सवाल इस लेवल के आते हैं। इसका मतलब इतने भी मुश्किल नहीं है कि इसे मैं सॉल्व ना कर पाऊँ, है ना? ऐसा तो संभव ही नहीं है ना कि ये क्वेश्चन मुझसे बनेगा नहीं। तो हार्मोन वाला सेगमेंट किसी भी SET EXAM में नहीं छोड़ना है। बहुत बड़ा टॉपिक नहीं आता, डिटेल सिग्नलिंग कोई नहीं पूछेगा आपसे। आप एटलीस्ट सारे हार्मोन्स के फंक्शंस, फिजियोलॉजिकल रोल्स पढ़ के जाए, है ना? चलो, which hormone is involved in a counteracting apical dominance induced by auxin? Auxin का काम है अपाइकल डोमिनेंस इंड्यूस कराना, सारे न्यूट्रिएंट का फ्लो अपाइकल रीजन की तरफ बढ़ा देना, जिसकी वजह से अपाइकल डोमिनेंस आएगी, और लैटरल बर्ड्स को सप्रेस करना। उसका दुश्मन कौन है? तो दो ऐसे फाइटो हार्मोन हैं जिनको एक दूसरे का दुश्मन माना जाता है। जी हाँ, एक तो मैं हमेशा नाम लेता हूं साइटोकाइनिन ऑक्सिन का, ये एक दूसरे के कट्टर दुश्मन है, कट्टर दुश्मन है। एक अपाइकल डोमिनेंस कराता है, दूसरा लैटरल डोमिनेंस कराता है। ठीक है, तो ये हो गए एक दूसरे के कट्टर दुश्मन, साइटोकाइनिन ऑक्सिन। एक शूट ग्रोथ को प्रमोट करता है, दूसरा रूट के ग्रोथ को प्रमोट करता है, और आपने इनके अलग अलग प्रोपोर्शन को वेरी करा करके कैलस के अंदर ऑर्गेनोजेनेसिस के बारे में सुन रखा होगा कि या तो शूट इंडक्शन होगा या तो रूट इंडक्शन होगा। उसी के साथ साथ दूसरे ऐसे दो मेंबर, एक जो डॉर्मेंसी ब्रेक कराता है और एक जो डॉर्मेंसी इंड्यूस कराता है, है ना। तो दो ऐसे और कट्टर दुश्मन है, जिब्रेलिक एसिड, एब्सिसिक एसिड। तो ऐसे कुछ कट्टर दुश्मन वाले भी कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं, कनेक्शंस हैं, इनको भी आप ध्यान रखें, बड़ा काम आता है ये छोटी सी जानकारी। यहाँ पर डेफिनेटली जो सारे बच्चे कह रहे हैं इसका आंसर जो होगा वो होगा साइटोकाइनिन, है ना। इसका आंसर होगा साइटोकाइनिन। कट्टर दुश्मन है ऑक्सिन का। ये क्या कराएगा? <clears throat> लैटरल डोमिनेंस कराएगा। तो आंसर क्या आ जाएगा? साइटोकाइनिन। चलो बढ़ो आगे अगले सवाल की तरफ। वेरी गुड, देखो कितने सारे बच्चे हैं और वो बढ़िया सही से जवाब भी दे रहे हैं, शाबाश। अगला क्वेश्चन देखिएगा।
इस क्वेश्चन का जवाब भी काफी हद तक वही है, डीले कर दे सेनेसेंस को, ऐसा कौन सा पर्टिकुलर फाइटोहार्मोन है? फिर से जवाब वही है, साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन जो कि सेल डिवीजन को प्रमोट करने लगता है, और अगर कहीं सेल डिवीजन प्रमोट हो जाए, जिस जगह पर कभी सेनेसेंस होने वाली थी उस जगह पर वो न्यूट्रिएंट का फ्लो बढ़ा दे और सेल डिवीजन प्रमोट कर दे, तो वहाँ सेनेसेंस नहीं होगा। अब वहाँ सेनेसेंस नहीं होगा। ये काम है इसका, ऐसे अफेक्ट करता है, बिहेव करता है, फिजियोलॉजिकली अफेक्ट करता है किसी भी मैच्योर रीजन को, ठीक है, सेनेसेंस वाले रीजन्स को। बढ़िया, शाबाश, आगे बढ़िएगा। अगला सवाल देखिए, नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म से क्वेश्चन है, काफी इजी और काफी सिंपल। अगर आपको ज्यादा गहरा ज्ञान है तो आप इस क्वेश्चन में फंस भी सकते हो, और अगर आपको बहुत गहरा ज्ञान नहीं है तो फिर शायद काम बन भी जाए, है ना। कई बार ज्यादा ज्ञान होना नुकसानदायक हो सकता है। तो could you please repeat the role of gibberellic acid and abscisic acid seed dormancy? देखो, जिबरेलिक एसिड सीड के जर्मिनेशन को प्रमोट करता है, अल्फा अमाइलेजेस के सिक्रेशन को बढ़ावा देता है, है ना। लेकिन वहीं पर एब्सिसिक एसिड अगर ज्यादा हो जाए तो ये सीड डॉर्मेंसी इंड्यूस कराता है, है ना, सीड डॉर्मेंसी को बढ़ावा देता है। मिताली जी शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड। तो वो सारे साइनोबैक्टीरिया जिनके अंदर हेटेरोसिस्ट पाया जाता है, हेटेरोसिस्ट जो कि एक थिक वॉल्ड सेल है, ट्राइकोम के अंदर ये थिक वॉल्ड सेल है, और अब ये थिक वॉल्ड सेल अंदर की तरफ एनारोबिक, एनारोबिक कंडीशन मेंटेन कर सकता है, या फिर आप कह सकते हो कि इसके अंदर क्योंकि फोटोसिस्टम टू नहीं पाया जाता, सिर्फ फोटोसिस्टम वन ही पाया जाता है, इसीलिए यहाँ पर फोटोसिंथेसिस होगी तो सही, लाइट रिएक्शन चलेगा तो सही, लेकिन उस लाइट रिएक्शन के अंदर कहीं पर भी oxygen as a by product release out नहीं होगा। और इसलिए इस सेल के अंदर क्योंकि बाहर से ऑक्सीजन आ नहीं सकता, वॉल काफी थिक है और अंदर ऑक्सीजन बनेगा नहीं फोटोसिंथेसिस के दौरान, एटीपीज ठीक ठाक अमाउंट में बन जाती है जितनी जरूरत हो, तो एक एनारोबिक कंडीशन क्रिएट होती है इसके अंदर, एनारोबिक कंडीशन। और एनारोबिक कंडीशन बहुत जरूरी है नाइट्रोजनेज की एक्टिविटी के लिए। स्मॉल सबयूनिट, लार्ज सबयूनिट बड़े सेंसिटिव होते हैं, है ना। तो nitrogenase is a correct answer. ठीक है, आसान क्वेश्चन था, आगे बढ़िएगा। अगला सवाल आपके सामने है, ये भी लॉजिकल क्वेश्चन है। अगर आप फंस गए तो फंस गए, नहीं फंसे तो नहीं फंसोगे। बहुत बेसिक क्वेश्चन, काफी आसान क्वेश्चन, इतना आसान क्वेश्चन पूछते ही नहीं है मेरे हिसाब से। लेकिन ये कहना भी गलत है कि पूछते नहीं है, पूछा तो है तभी तो मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ, है ना, तो पूछते तो हैं। लेकिन इतना आसान क्वेश्चन, इतना सिंपल क्वेश्चन पूछा जाता है, ये मैं आपसे कहने की कोशिश कर रहा हूं। और लाइक कर देना, बीस लोग देख रहे हैं, अठारह और सोलह लोगों ने लाइक कर रखा है, इसका मतलब कई लोग हैं जो देख तो रहे हैं लेकिन लाइक नहीं करना चाहते, तो लाइक कर दो, ठीक है। चलो शाबाश। देखो लोग फंस रहे हैं, इसमें फंस रहे हैं लोग। Which of the following is not caused by deficiency of mineral nutrients? इनमें से कौन सी ऐसी, शाबाश कल्पना ने एकदम सही गेस कर लिया है, एकदम सही गेस कर लिया है। क्लोरोसिस न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी से होता है, नेक्रोसिस न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी से भी हो सकता है। ये बात अलग है, पैथोजन इन्फेक्शन कर दे तो नेक्रोसिस होना शुरू हो जाएगा, एपोप्टोसिस की वजह से डेड रीजन्स बनने शुरू हो जाएँगे, वो अलग बात है। लेकिन डेफिशिएंसी की वजह से भी होता है, नेक्रोटिक रीजन्स बनते हैं। Shortening of internode nutrient deficiency की वजह से भी हो सकता है। लेकिन ईटियोलेशन ये तो डार्क ग्रोन सीडलिंग्स और लाइट ग्रोन सीडलिंग्स की वजह से आया हुआ फोटोमॉर्फोजेनेटिक इफेक्ट है। ईटियोलेशन हो जाए, डी ईटियोलेशन हो जाए, है ना। बात समझ में आई? शाबाश। हार्मोन के डेफिशिएंसी के लिए होगा। अरे नहीं भाई, ईटियोलेशन बेटा डार्क में ग्रो करोगे ना तब हो जाएगा। हाँ, अगर कुछ केसेस में आप जिबरेलिक एसिड का ट्रीटमेंट दे देते हो, डार्क ग्रोन कंडीशन वाली स्थिति आ जाती है, तो उस समय वो अलग बात है। लेकिन मोस्टली तो आपने इसको किस सेंस में पढ़ रखा है, फाइटोक्रोम्स के एक्टिव डीएक्टिव, नाइट में सीड को जर्मिनेट करने या डे में सीड को जर्मिनेट करने पर ईटियोलेशन डीटियोलेशन का जो कॉन्सेप्ट है उसमें पढ़ रखा है आपने, है ना। मौली जी, देखो क्वेश्चन बहुत सिंपल है, लेकिन कई बार बहुत सिंपल सवाल हमें फंसा जाते हैं। ज्यादा ज्ञान कभी कभार घातक हो सकता है, तो ये ज्यादा ज्ञान घातक ही है, है ना। नेक्रोसिस, तुरंत फंजाई, तुरंत बैक्टीरिया का इंफेक्शन याद आएगा, लेकिन क्या न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी से नेक्रोसिस नहीं हो सकता? होता है, पढ़ाया भी जाता है, ठीक है, शाबाश।
चलो, ये क्वेश्चन भी बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, लेकिन कंफ्यूज कराने की कुछ कंडीशन, कुछ कोशिश की गई है। अब अगर आप फंस जाते हो तो फंस जाओ, और नहीं फंसते हो तो बहुत अच्छा है ना। आप यहाँ पर फंस भी सकते हो, नहीं भी फंस सकते हो, दोनों सिचुएशंस हैं, दोनों अवस्थाएँ हैं। आओ देखते हैं क्या होता है, आप फंसते हो कि नहीं फंसते हो। शाबाश। चलो, तो मतलब यहाँ बच्चे नहीं फंसे, यहाँ बच्चे क्लियर हैं अपने आइडियाज को लेकर के, अपने कॉन्सेप्ट को लेकर के, है ना। अगर F1 F0 की बजाय क्लोरोप्लास्ट, जैसे कि हम है ना कहते हैं कि भाई वहाँ पर भी तो एटीपी सिंथेज होते हैं, बट वहाँ उनको F1 F0 पार्टिकल नहीं कहते, वहाँ पर उनको सीपी है ना, क्लोरोप्लास्ट के जो पार्टिकल्स हैं उस अलग टर्मिनोलॉजी से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो F1 F0 पार्टिकल ये तो सिर्फ और सिर्फ माइटोकॉन्ड्रिया के इनर मेम्ब्रेन पर ही पाए जा सकने वाले एटीपी सिंथेसिस हैं। ठीक है, ये तो बहुत बेसिक क्वेश्चन हुआ। आगे, अच्छा आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा जानकारी कि भाई इस प्रकार की कुछ एक्टिविटीज चल रही हैं स्टडी मटेरियल्स के ऊपर, एक बार देखिएगा, आपको इनका फायदा मिल सकता है, राइट। टेन परसेंट का इंडिविजुअल किताबें ले रहे हो तो कॉम्बो ले रहे हो तो तीस प्रतिशत, पूरा का पूरा फुल सेट ले रहे हो ना तो चालीस प्रतिशत तक का IFS के स्टडी मटेरियल्स के ऊपर आपको फायदा मिल पा रहा है। प्रोमो कोड है book ten, book thirty, book forty. जैसा ऑफ चाहिए वैसा कोड यूज करें और आपको इसका फायदा मिलेगा, ठीक है। So don't miss the chance, जल्दी करो। अगला सवाल, मैंने कहा था कि कई क्वेश्चन होते हैं जो बहुत सीधे सीधे होते हैं, बहुत आसान आसान होते हैं। इसके लिए आपको वेबसाइट पर विजिट करना पड़ेगा बेटा। वेबसाइट पर विजिट करो, आप IFS के स्टडी मटेरियल वाले सेगमेंट में जाकर के एक्सप्लोर करो और पता करो, ठीक है। चलो, धन्यवाद वो सारे विद्यार्थी जो देख रहे हैं और सभी ने लाइक भी किया है, thank you so much. <laughs> Okay, इस सवाल का जवाब हेलियंथस एनुअस मतलब सनफ्लावर, जो सन को ट्रैक करता रहता है, जहाँ जहाँ सन घूमेगा वहाँ वहाँ ये भी घूमेगा। इसे आप क्या कहना चाहोगे? इसके लिए सबसे सही टर्मिनोलॉजी क्या हो सकती है?
तो इस जगह तो फंस गए बच्चे। फोटोट्रोपिज्म भी कई लोग कह रहे हैं मेरे हिसाब से, है ना? नहीं, कोई नहीं कह रहा फोटोट्रोपिज्म, लेकिन लोग फोटोपीरियडिज्म के साथ जा रहे हैं। फोटोपीरियडिज्म क्या होता है पता है? Short day plant, long day plant, flowering induce होना because of the differences, differences in a day length. यहाँ तो ऐसा कुछ नहीं बोला है, यहाँ तो कह रहा है फ्लावर ऑलरेडी है, but that flower is tracing the sun, following the sun. <laughs> फंस गए थे, शाबाश। पॉजिटिवली हेलियोट्रोपिज्म, हेलियो का मतलब होता है सनलाइट। स्ट्रॉन्ग सनलाइट को पसंद करने वालों को हेलियोफाइट्स कहा जाता है। जो तेज सनलाइट में जिंदा रहने के लिए आदी होते हैं, अडॉप्टेड होते हैं, उन्हें हेलियोफाइट्स कहा जाता है। जो छांव में रहना पसंद करते हैं उन्हें सायोफाइट्स कहा जाता है। शर्मीले होते हैं, छांव में रहना पसंद करते हैं, है ना। तो यहाँ पर सनफ्लावर खुले धूप में सीधे जहाँ जहाँ सन जाएगा वहाँ वहाँ मुँह घुमाता रहेगा, मतलब टारगेट है ना, ऐसा एक्शन वाला, इसे कहते हैं पॉजिटिव हेलियोट्रोपिज्म, ठीक है। <laughs> हेलियोफाइट, शाबाश। थोड़ा सा तो कॉमन सेंस भी यूज करना है, थोड़ा सा, और बाकी दूसरे टर्म्स के साथ फंसना नहीं है। सवाल आसान होते हैं, बस आप अपने आप को गलत ना डायरेक्शन दे दें, जल्दबाजी में गलती से मिस्टेक ना हो जाए। गलती से मिस्टेक हो सकता है, तो नहीं करना है। चलो फटाफट, ये एक और सवाल है जो कि, अ, स्ट्रेस फिजियोलॉजी से है, स्ट्रेस वाले सेगमेंट से है, और आसान है, इजी है, है ना। ए बी ए, अच्छा, तो स्टोमेटल क्लोजर की बात हो रही है। मान लीजिए तेज धूप आई और तेज धूप होने की वजह से अब वाटर लॉस होने की संभावना बढ़ गई। स्टोमेटा खुला हुआ था और अचानक से लाइट की इंटेंसिटी बढ़ गई, तो इस समय पर मीजोफिल सेल्स के अंदर एब्सिसिक एसिड के बनने की मात्रा बढ़ जाती है, और एब्सिसिक एसिड अगर आसपास में ज्यादा हो जाए तो ये स्टोमेटा क्लोजर के लिए रिस्पॉन्सिबल है। कैसे? जो प्रोटॉन की ग्रेडियंट बाहर बन रही होती है, जिसकी मदद से फिर क्लोराइड आयंस को अंदर लाया जाएगा, ये जो डिफरेंसेस बनेंगे इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट के अंदर, इससे बचने के लिए, इसको बचाने के लिए इस पूरे ट्रांसपोर्ट को तुरंत रोक दिया जाएगा, और तुरंत ट्रांसपोर्ट को रोकते ही धीरे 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 स्टोमेटा क्लोज हो जाएँगे, और ये एब्सिसिक एसिड का काम है।
एब्सिसिक एसिड। काउमरीन्स तो अलग प्रकार के सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स हैं, फिनोलिक कंपाउंड्स, है ना, इनका अलग काम है, ये अलग प्रकार से इन्फ्लुएंस करते हैं। चलो देखो सवाल कितने आसान आते हैं, सवाल कितने इजी हो सकते हैं, देखिए, और इसका जवाब क्या होगा बताइएगा। फाइनली जब आप कंक्लूजन करोगे तो मैंने जो पहले शुरुआत का कंक्लूजन दिया है इस टॉपिक को लेकर के, वही कंक्लूजन निकलेगा, है ना, कि which of the following pair is not a correct pair. और बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत ही सीधा और सरल क्वेश्चन है। चलो देखो और बताओ कौन सा कॉम्बिनेशन, कौन सी मैचिंग, कौन सी जोड़ी ठीक नहीं है। देखो सवाल के अंदर कोई दम नहीं है, बस आपके कॉन्सेप्ट अपनी जगह पर हो तो बात बन जाए। एच एस के पाथवे, सी फोर पाथवे, है ना, ऑक्सैलोएसिटिक एसिड बनता है, हाँ बनता है भाई, ठीक, जैसे ही कार्बोक्सिलेशन होगा ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बनेगा, एकदम सही है। अरे शाबाश शाबाश, अश्विनी ने रिवाइज भी कर रखा और सारी बातें याद भी हैं। अब अगर सी फोर प्लांट में क्रांस एनाटॉमी नहीं होगा तो किसमें होगा, और किसी में होगा क्या क्रांस एनाटॉमी? नहीं ना। अगर सी थ्री साइकिल या केल्विन साइकिल में फॉस्फोग्लिसरिक एसिड नहीं बनेगा तो किसमें बनेगा? क्रेब्स साइकिल में बनेगा? नहीं ना। ये तो सही बातें हैं, गलत क्या है? सी थ्री प्लांट्स में मेज नहीं आएगा, मेज तो सी फोर प्लांट का एग्जाम्पल है ना, ठीक है। चलो इसका जवाब क्या हुआ? फर्स्ट वन ए। थोड़े से कंफ्यूज हैं हमारे बच्चे, रिवाइज करते रहो, ये टॉपिक्स काफी जरूरी हैं, रिवाइज करते रहना, ना भूल जाता है नहीं तो। चलो अगर आपको लाइट रिएक्शन याद है तो, अगर आपको लाइट रिएक्शन याद है तो कोशिश करो, कोशिश करो। क्या लगता है याद है जेड स्कीम? याद है पी एस टू से इलेक्ट्रॉन निकला, सबसे पहले किसने लिया, दूसरे ने किसने लिया, तीसरे ने किसने लिया और चौथे ने किसने लिया, और फाइनली डिस्चार्ज होकर के जब पीसी के पास आता है तो पीसी से किसने लिया? शाबाश।
पीसी मैंने आंसर ही बता दिया आपको, पीसी कह करके मैंने आंसर ही बता दिया, प्लास्टो साइनिन। जैसे माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ऐसा ही कुछ काम करता है साइटोक्रोम सी, छोटा वाला कहां पर पाता है, पाया जाता है मैट्रिक्स वाले साइड पर, एग्जैक्टली वैसा ही कोई यहां पर भी है, है ना। शाबाश शाबाश। लो भाई, सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स, ये पूरी लिस्ट है, गेट में, सेट में, हर जगह काम आती है। इकोनॉमिक बॉटनी में भी इसको पढ़ाया जाता है, प्लांट फिजियोलॉजी में भी इसको पढ़ाया जाता है, और भी मैंने देखे हैं जैसे कि एंटी कैंसर ड्रग की जब कभी भी बात होती है तो सेल बायोलॉजी में भी इसमें से कई सारे एग्जाम्पल पढ़ा दिए जाते हैं, कैथरेंथस रोजियस, टैक्सोल और भी कई सारे एग्जाम्पल, है ना। तो लीजिए इस सवाल का जवाब बताइए। अल्कलॉइड जिसका नाम है एजामेलिसिन, सर्पेंटाइन, रेसरपाइन, किन में पाए जाते हैं, किस पौधे के रूट में पाए जाते हैं? और सर्पेंटाइन से ही बात खत्म है, सर्पेंट सॉरी सरपाइन से ही बात खत्म है, सरपाइन से ही बात खत्म है, ठीक है। रॉल्फिया सर्पेंटिना, बकोपा मोनेरी में नहीं होता, पापावर सोमनीफेरा में नहीं होता, ठीक है। कैथरेंथस रोजियस में आपको विन क्रिस्टीन, विन ब्लास्टीन मिलेंगे। सो रॉल्फिया सर्पेंटिना नहीं पता है तो याद रखो। अगला सवाल देखो, ये है फ्लोएम लोडिंग अनलोडिंग वाले सेगमेंट से। तो जब कभी भी फूड का ट्रांसपोर्ट हो रहा होता है, फ्लोएम की लोडिंग हो रही होती है, उस समय पर एक छोटा सा मैकेनिज्म किसी सेल में होता है, मैं आंसर नहीं बताना चाहता इसलिए मैं वो कह रहा हूं किसी सेल में होता है, जहां पर छोटे-छोटे शुगर के पॉलीमर्स बनते हैं, ओलिगोसैकेराइड्स बनते हैं, तीन का तीन सैकेराइड वाले, चार सैकेराइड वाले, है ना, जिसमें रैफिनोज है, स्ट्राइकोज है, और भी ऐसे कई प्रकार के शुगर्स हैं। याद आ रहा है कौन सी जगह पर होता है ये? याद करो, उसके लिए एक सेल का नाम ही मेंशन्ड है और आराम से आप इसको याद भी कर सकते हो। देखो बंडल शीथ सेल्स में नहीं होता, ठीक है, सीव एलिमेंट में भी नहीं होता। चलो मैंने हेल्प भी कर दी आपकी।
हेल्प भी कर दी मैंने। आंसर है इंटरमीडिएटरी सेल्स, इंटरमीडिएटरी सेल्स, ठीक है, बीच में कुछ सेल्स हैं। जब कंपेनियन सेल की बात करते हो तो कंपेनियन सेल के पहले एक सेल है मदद करने वाला, है ना, कंपेनियन सेल के पहले एक सेल है जिस प्रकार की मदद कर रहा है। Intermediary cell will be the correct answer. Mesophyll cell तो फिर तो आप वो लीफ के मीजोफिल सेल की बात कर रहे हो, है ना। ये आंसर ठीक है, ये आंसर परफेक्ट है। मीजोफिल सेल्स तो लीफ का है ना, लीफ में जहाँ फूड बन रहा है और उस ग्लूकोज को फिर सुक्रोज में बदला जा रहा है, बदल करके फिर आगे भेजा जा रहा है, उसकी बात थोड़ी हो रही है। यहाँ बात तो इंटरमीडिएटरी सेल की हो रही है। दो सेल के बीच में पड़ा है और ये छोटा सा एक जगह पॉलीमर ट्रैपिंग का काम कर रहा है। उस कॉन्सेप्ट को ही पॉलीमर ट्रैपिंग कह दिया जाता है। और ऐसा करने का एक ही पर्पस है, रिवर्स फ्लो में ना जाए। एक बार लोडिंग हो जाए फिर वापस पीछे भागने का मौका नहीं है, ठीक है, ओके, शाबाश। लीजिए अगला सवाल आपकी तरफ। तो सुक्रोज में चेंज नहीं होता? अच्छा, ट्रांसपोर्ट जो है पौधों के अंदर ग्लूकोज फॉर्म में होता है क्या? जी शीला जी, ट्रांसपोर्टेशन के लिए शुगर को कौन से फॉर्म में किया जाता है? होता है ना, होता है। अच्छा, कहां पर होता है ये? तो भाई जब आप पढ़ते हो ना मीजोफिल सेल्स के अंदर फोटोसिंथेसिस हो रही है, तो अब जनरली यही होता है कि भाई ग्लूकोज बना करके थोड़ा बहुत जितना काम का है उतना रिलीज कर दिया, बाकी मेजोरिटी ऑफ द टाइम या तो सुक्रोज या तो स्टार्च में उसे बदल दिया जाएगा, उसे फ्री फॉर्म में ग्लूकोज में नहीं छोड़ते हैं, है ना। ये बात अलग है, फोटोसिंथेसिस का पूरा जब आप इक्वेशन लिखते हो तो लास्ट में ग्लूकोज बनाते हो, लेकिन प्लांट्स के शरीर में या तो वो सुक्रोज फॉर्म में रिलीज कर दिए जाएंगे साइटोसोल के अंदर, या तो स्टार्च के फॉर्म में बना करके स्टोर कर दिए जाएंगे प्लास्टिड के अंदर, क्लोरोप्लास्ट के अंदर, ठीक है। चलो शाबाश, ओके। तो ये वाला सवाल फोटो रेस्पिरेशन का जो पूरा स्टेप है, जो क्लोरोप्लास्ट से शुरू होकर के पेरोक्सिसोम, पेरोक्सिसोम से शुरू होकर के माइटोकॉन्ड्रिया तक जाता है, और फिर माइटोकॉन्ड्रिया से पेरोक्सिसोम, पेरोक्सिसोम से फिर वापस क्लोरोप्लास्ट में आता है। इस पूरे प्रोसेस के दौरान डीकार्बोक्सिलेशन एक जगह पर होता है और वो है माइटोकॉन्ड्रिया। कौन सी ऐसी चीज है जिसको तोड़ करके कार्बन डाइऑक्साइड निकाला जाता है?
है ना? ऐसी कौन सी जगह है जहाँ पर किसी दो कार्बन के मॉलिक्यूल को तोड़ करके उसमें से CO2 निकाला जाता है? शाबाश। रिलीज तो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। तन्मय जी ने शायद जवाब भी दे दिया है और सही है बेटा, एकदम परफेक्ट। तो ग्लाइसिन, एक ग्लाइसिन को तोड़ा जाता है, ऑक्सीडेशन किया जाता है उसका। आप ये भी कह सकते हो डीकार्बोक्सिलेशन किया जाता है उसका, ठीक, शाबाश। तो ग्लाइसिन से आता है और बाद में जो एक कार्बन बच गया उसको एक और ग्लाइसिन के साथ रिएक्शन करवा करके सेरीन में बदल दिया जाता है, तीन कार्बन के मॉलिक्यूल में। तो आंसर सही क्या है? ग्लाइसिन। शाबाश। चलो अगला सवाल देखिएगा। इस सवाल में भी मैं इस बात को हाईलाइट करना चाहूँगा कि इस सवाल में भी अगर आपको थोड़ा सा ज्यादा नॉलेज है तो आप फंस सकते हो, आप गलती कर सकते हो, ओवर थिंक करके आप इस क्वेश्चन में उलझ सकते हो, समझे? यस, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। ये सवाल अगर ओवर थिंक कर लिया जाए, ज्यादा गहराई में आपको नाइट्रोजन फिक्सेशन के ज्ञा, का ज्ञान है तो आप फंस जाओगे। जैसे कि मेरे हिसाब से जानवी जी फंस चुकी हैं, जानवी जी फंस चुकी हैं। अगर इस क्वेश्चन को मैं बहुत ही टेक्निकली देखूँ तो इसमें जवाब एक से ज्यादा हो सकता है, एक से ज्यादा भी हो सकता है, है ना। लेकिन अगर मैं उतना टेक्निकली ना देखूँ तो एक ऐसा भी जवाब है जो बहुत ही ज्यादा सही है, सटीक है, मतलब वेटेज वाइज वो आंसर हो सकता है, है ना। भाई हाँ, एक सेट के लेवल का अगर मैं कोई सवाल सॉल्व कर रहा हूँ तो मैं उतना ज्यादा क्रिटिकली ना सोच करके सीधे कह दूँगा कि हाँ ये सबसे सटीक जवाब है, ठीक है। और आंसर है लेग हीमोग्लोबिन। लेग हीमोग्लोबिन वो पिगमेंट है जो एनारोबिक कंडीशन रूट नोड्यूल में बनाता है, और अगर रूट नोड्यूल में एनारोबिक कंडीशन बनी रहेगी तो नाइट्रोजन अपना काम कर पाएगा, ठीक है, ओके। यही ऊपर पूछा है, what is the following, which of the following is essential for nitrogen fixation. भाई नाइट्रोजनेस तैयार बैठा है नाइट्रोजन फिक्सेशन करने के लिए, कौन से ऐसा मॉलिक्यूल है जो उसको हेल्प करेगा, उसकी मदद कर देगा, एनारोबिक कंडीशन क्रिएट कर देगा। Night leg haemoglobin is the correct answer.
लेकिन अगर कोई बहुत टेक्निकली जा रहा है कि फ्लेवेनॉइड्स रिलीज हुए जब कोई डैमेज या कोई स्ट्रेस महसूस हुआ नाइट्रोजन के कंटेंट को लेकर के पौधे को, है ना, और फिर राइजोबियम दौड़े चला आ रहा है फ्लेवेनॉइड को सेंस करके, तो आप थोड़ा ज्यादा सोच रहे हो, मत सोचो, जरूरत नहीं है उसकी। सीधा सीधा सवाल है, सीधा सीधा जवाब है। समझे? समझे कि नहीं समझे? हाँ? गड़बड़ तो नहीं करोगे भाई? आप SET EXAM दे रहे हो, अपने आप को बार बार बताते रहना कि मैं SET EXAM दे रहा हूं, मैं CSIR के हॉल में नहीं बैठा। तो क्वेश्चन आसान होते हैं, हमें अपना अप्रोच बहुत ज्यादा साइंटिफिक नहीं ले जाना है, ठीक ठाक रखना है, ठीक है। <laughs> शाबाश। इसका जवाब दो, दो तो समझे, इसका जवाब दो तो बताएं। चलो शाबाश शाबाश। क्या लगता है बताओ? तो क्वेश्चन तो आसान है, बाकी आप लगा लो अपना दिमाग। ओके, अच्छा, सभी ने जियाटीन कहा है। अब मैं आप सभी से जो सवाल पूछूँगा उसके जवाब मुझे ढंग से देना। ये तो ऑक्सीन है और कहीं ना कहीं जो मोस्ट कॉमन फॉर्म है ऑक्सीन का वो है, और ये नेचुरली प्लांट के अंदर पाया जाने वाला एक प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है। आपसे पूछा कौन सा प्लांट में नहीं पाया जाता, is not a naturally occurring. पहले तो नेचुरली अकरिंग नहीं है, कहां पर? प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर मतलब प्लांट के अंदर पाया जाने वाला, नेचुरली पाया जाने वाला प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर नहीं है। दूसरा आगे क्या कहा है, and it does not occur as a base in DNA of any species. DNA के अंदर नहीं पाया जाता बेस के तौर पर। तो पहला जो है वो तो हमारा फाइटोहार्मोन है, नेचुरल भी है, पाया भी जाता है।
फिर जिब्रेलिक एसिड भी ऐसा ही है, नेचुरल है, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है, प्लांट में पाया जाता है। जियाटीन और काइनेटीन का जो सोर्स है मुझे थोड़ा सा बताएँ, है ना। साइटोकाइनिन के टाइप्स हैं, साइटोकाइनिन के टाइप्स कई बार नाइट्रोजनस बेसिस इन ओरिजिन हो सकते हैं। अब आपसे बात ये पूछी गई है कि जियाटीन सबसे पहली बार अगर आपको याद होगा तो कौन से सोर्स से मिला था, किसके अंदर मिला था, काइनेटीन कौन से सोर्स के अंदर मिला था, जवाब दीजिए। और फिर आपका क्वेश्चन का जवाब शायद आपको थोड़ा सा कनेक्ट होता हुआ दिखे। ए होगा सर, साइटोकाइनिन पायरिमिडीन डेरिवेटिव्स हैं। देखो यहाँ दो अलग-अलग कंडीशन दे रखी हैं, ध्यान से समझना, दो अलग-अलग condition. Dash is not a naturally occurring plant growth regulator, plant growth regulator PGR नहीं है, नेचुरली अकरिंग नहीं है, इसका मतलब सिंथेटिक है, ठीक। उसके बाद दूसरा, does not occur as a base in a DNA of any species, किसी भी स्पीशीज के अंदर बेस के तौर पर नहीं पाया जाता, ठीक है। बात समझ में आई? हाँ जी, कोकोनट के अंदर पाया गया था सबसे पहली बार, और बाद में फिर हमने इसको कहां पर देखा, मेज के मिल्क में, मेज के एंडोस्पर्म में भी इसको देखा है। सही बात है। काइनेटिन किसमें मिला था, जल्दी बताओ। क्वेश्चन ट्रिकी है थोड़ा सा, कंफ्यूजिंग है थोड़ा सा, और इसमें से आपको ठीक ठाक जवाब की तरफ पहुंचना है। नेचुरली अकरिंग भी नहीं होना चाहिए और एज अ बेस भी नहीं होना चाहिए किसी भी स्पीशीज के अंदर। काइनेटिन सिंथेटिक है। अच्छा, कहां पर पाया गया पहले तो ये बताओ। काइनेटिन के ही तो बारे में कहा जाता है ना, जब आप बात करते हो किसके अंदर मिला, जो हेरिंग वेल के स्पर्म के अंदर से एक्सट्रैक्ट किया गया। हाँ जी, यस। देखो मैं आंसर बता दूं और आप सुन लो, अगर यही ठीक है तो फिर बात खत्म है, फिर तो कुछ है ही नहीं इसमें डिस्कशन करने के लिए। लेकिन अगर हम क्वेश्चन को एनालाइज कर रहे हैं तो कुछ काम की बात हो, कुछ चर्चा हो, तो जिब्रेलिक एसिड तो जवाब नहीं है, ये बात तय है। अगर आप इंडोल एसिटिक एसिड की बात कर रहे हो, एसिटिक एसिड, तो भाई ये तो naturally occurring, not a naturally occurring, लेकिन ये तो naturally occurring plant growth regulator है, सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। फिर तो वो भी जवाब नहीं हुआ। अब ये दो में से आपके जवाब हैं।
ठीक है, चलो फटाफट फटाफट अपने विचार जल्दी से, समय नहीं है। मैंने जो सवाल पूछा उसका जवाब दें और फिर आगे बढ़ें। तन्मय जी, दिए हुए सारे ऑप्शंस में देखने को मिलेगा कि प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के एबिलिटी सभी में है, आईएए में भी है, उसी के साथ साथ काइनेटीन में भी है, जियाटीन में भी है, जिबरेलिक एसिड में, सारे के सारे प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर हैं, है ना? हाँ जी। लेकिन अगली बात को हम सेटिस्फाई जो है definitely do not occur as a base, ये वाली बात को हम सेटिस्फाई नहीं कर सकते, ये वाली बात को सेटिस्फाई कर ही नहीं सकते, संभव नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं जो काइनेटीन है ये भी नाइट्रोजनस बेसिस डिराइव प्रोडक्ट के तौर पर है। ठीक है, हाँ जी है, डिराइव प्रोडक्ट के तौर पर है। तो अब जियाटीन को आप नेग्लेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि ये तो प्लांट में पाया जाता है, ये प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है भी। काइनेटीन आपको मिलेगा नहीं, ठीक है, ये नहीं मिलेगा, एनिमल ओरिजिन का है ये। अगर आपको यूज भी करना है तो आपको बाहर से लेना पड़ेगा, बाहर से यूज करना पड़ेगा, बाहर से ऐड करना पड़ेगा, नेचुरली नहीं मिलेगा। ठीक है, so the correct answer is B. बाकी किसी के साथ जाना गड़बड़ी होगी, जी हाँ गड़बड़ी होगी। बी के साथ ही जा सकते हो सवाल के हिसाब से, और किसी के साथ नहीं। चलो आगे, अगला क्वेश्चन देखो। अब ये तो सीधे सीधे आ गया, इसमें कुछ है ही नहीं, सोचने के लिए कोई दिमाग लगाने की बात है ही नहीं। हाँ तो भाई फिर तो प्लांट के अंदर पाया जाने वाला सब्सटेंस हुआ ही है ना, कोकोनट मिल्क से आइसोलेट किया गया था, सही बात पहली बार, लेकिन बाद में पता चला कि मेज में भी मिलता है, बाकी जगहों पर भी मिलता है। चलो ठीक है, अगला सवाल जल्दी से कंफर्म करें, ना दिख रहा हो तो भी बता दें।
चलो क्वेश्चन आपके लिए पढ़ देते हैं एक बार। Apoplast transport of water in a plant takes place. Apoplast का मतलब बिना मेम्ब्रेन को क्रॉस किए होने वाला पानी का ट्रांसपोर्ट। मेम्ब्रेन को बिना गुजरे, बिना क्रॉस किए वाटर का होने वाला ट्रांसपोर्ट। और अब इसको लेकर के अगर आप कोई बात करेगा तो क्वेश्चन तो बड़ा सिंपल है, सेल वॉल के थ्रू है ना। अगर दो नेबरिंग सेल वॉल हैं, दो नेबरिंग सेल वॉल्स हैं और उन सेल के वॉल्स के बीच में जो खाली जगह है, यहाँ से बहता हुआ पानी अंदर चला जाए। So through non living portion of a plant, through living part of a cell, by both living and non living, through the plasmodesmata. तो ठीक ठाक बचा क्या? ए। ठीक ठाक क्या बचा? ए। ठीक है, so this is the correct answer. अब कई लोग क्या कह रहे हैं, देखो प्लाज्मोडेस्माटा से जा रहा है, इसका मतलब सेल के कहाँ जा चुका है, सेल के अंदर जा चुका है। और अगर सेल के अंदर जा चुका है और इसका मतलब उसने मेम्ब्रेन को क्रॉस किया है, तभी सेल के अंदर पहुँचा, और सेल के अंदर पहुँचने के बाद प्लाज्मोडेस्माटा का इस्तेमाल होता है। प्लाज्मोडेस्माटा का इस्तेमाल हो तो फिर वो सिम्प्लास्टिक है। ठीक है, यहाँ वाटर के ट्रांसपोर्ट की बात की जा रही है। So answer could be the first one, non living portion अर्थात सेल वॉल के थ्रू, ए सही है। सेकेंड होता है सिम्प्लास्ट, सही बात, second statement is symplast, first is about the apoplast. समझे? शाबाश। ये बात और ज्यादा कंफ्यूजिंग हो जाती है अगर आप फूड का ट्रांसपोर्ट पढ़ते हो, वहाँ एग्जैक्टली उल्टा सिचुएशन निकल करके आती है। ठीक है, डोंट वरी। फूड ट्रांसपोर्ट को लेकर के जब आप कभी भी अपोप्लास्टिक लोडिंग, सिम्प्लास्टिक लोडिंग की बात करते हो ना, तब मजा आता है, वहाँ एग्जैक्टली कॉन्सेप्ट उल्टा पड़ता है।
चलो शाबाश। अगला सवाल आपके पास है, ये रहा, कोशिश करें क्या हो सकता है इसका जवाब। Quinine as a anti malarial drug is produced by which of the following plant? बहुत इजी क्वेश्चन है ये, है ना। Cinchona officinalis anti malarial drug के लिए जाना जाने वाला पौधा। एक है आर्टिमिसिया, ठीक, लेकिन अगर उसके लिए आर्टिमिसिन कोई सेकेंडरी मेटाबोलाइट का नाम दिया होता तब वो जवाब होता। फिलहाल यहाँ के लिए ये है answer. Ephedra, ephedrine anti cancer drug. Rauwolfia serpentina भी सरपाइन और बाकी सब चीजें देखी। पोडोफाइलम, इसका सेकेंडरी मेटाबोलाइट क्या है फिलहाल तो ध्यान नहीं है। तो इसका आंसर क्या है? चिंचोना ऑफिसिनारम या ऑफिसिनालिस। शाबाश। कुछ सवाल इस प्रकार से हैं, एक बार देखिए, कोशिश करिए, क्या लगता है। जब मैं 2017 के क्वेश्चन पेपर पर गया तो पता चला कि वो क्वेश्चंस कॉपी नहीं हो सकते, लेकिन अब लाना तो था ही। और ये सोचो 2017 में कितना आसान क्वेश्चन, कितना इजी क्वेश्चन पूछा है, और आंसर तो यही होगा, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। स्टोमेटा खुले रह जाते हैं कार्बन डाइऑक्साइड के एब्जॉर्प्शन के लिए कैम प्लांट्स के अंदर, कब? रात में, रात के अंदर, है ना, रात के दौरान। शाबाश। अगला सवाल थोड़ा सा ध्यान से अच्छे से पढ़ करके देना, ना समझ में आए तो इसको थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूं आपके लिए सवाल, ठीक है। चलिए अब शायद आपको पूरा सवाल दिखे, है ना। क्या लगता है? वैसे इजी है कि flash of dash light during a dark, dark के दौरान कोई लाइट फ्लैश करने पर फ्लावरिंग इंड्यूस होती है, किसमें? लॉन्ग डे प्लांट में। और वहीं पर उस इफेक्ट को रिवर्स किया जा सकता है।
दिन के वक्त कोई ऐसा फ्लैश दे करके, या कह सकते हो कि कोई एक लाइट का फ्लैश दे करके। वही लॉन्ग डे प्लांट है, उन्हें ज़्यादा लंबा लाइट वाला फेज चाहिए, ज़्यादा लंबा लाइट वाला फेज मिलेगा तो फ्लावरिंग इंड्यूस होगी, है ना। और अगर फार रेड लाइट का फ्लैश दिया गया दिन के वक्त तो बात गड़बड़ हो सकती है, फ्लावरिंग रुक सकती है, है ना। तो बस इस हिसाब से आपका कोई जवाब होना चाहिए। तो देखिए कौन सा है आपका ऐसा जवाब। यहाँ होनी चाहिए रेड, है ना। रात के समय आपने रेड लाइट, कोई फर्क नहीं पड़ा, लॉन्ग डे प्लांट है, उसको कोई मुश्किल नहीं आएगी। फार रेड लाइट दे दी, बात गड़बड़ हो जाएगी, फाइटोक्रोम्स इनएक्टिवेट हो जाएँगे और बात फंस जाएगी, है ना। तो क्वेश्चन का आंसर फर्स्ट, क्लियर, ओके। लेकिन यही शॉर्ट डे प्लांट होता तो सब उल्टा हो जाता। ठीक, चलो, तो ये था हमारा आज का सेगमेंट। आपने देखा कि कुल मिलाकर के मैंने शायद 25, 26 या 27 क्वेश्चन यहाँ पर निकाले। मतलब अगर हम पिछले 17, 18, 19, 20, 21, 5 साल के पेपर्स को डिकोड कर रहे हैं तो वहां से कुल मिलाकर के 27 क्वेश्चन के आसपास हमें क्वेश्चन मिल रहा है, है ना। इतने क्वेश्चन आराम से आपको यहाँ पर मिल रहे हैं और इतने क्वेश्चन यहाँ से आ रहे हैं। कल के दिन ज़्यादा क्वेश्चन थे, इकोलॉजी से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे थे। यहाँ पर देखा गया है अगर मैं मेटाबॉलिज्म वाला सेगमेंट हटा दूं तो कम क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो ध्यान रखें ये टॉपिक भी पढ़ना है, लेकिन इतना ज़्यादा डीप नहीं जाना कि भाई आपको हार्मोन की सिग्नलिंग तक पढ़ डाली है। एक बार पढ़ लेने से एटलीस्ट आउटलाइन पता होगी, है ना, उसके कुछ कंपोनेंट पता होंगे। अगर कोई सवाल आया तो बात अलग है, बाकी सिग्नलिंग रटने की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी वजह से बहुत ज़्यादा आपके पास समय की कमी है, शॉर्टेज है, तो बिना सिग्नलिंग को पढ़े भी आप जो फाइटो हार्मोन्स हैं उन सेगमेंट्स को रिवाइज करते हो तो भी आपका काम बन सकता है। हाँ, सिग्नलिंग पढ़ना भी है तो बहुत जो इंपॉर्टेंट हाईलाइटिंग वाले हैं, जैसे कि जिबरेलिक एसिड की पढ़ लो, है ना, ये पढ़ लो। उसके बाद फिर बारी आ जाती है साइटोकाइनिन की पढ़नी पढ़ लो, ऑक्सीन की पढ़नी है पढ़ लो, क्योंकि सेल इलोंगेशन, फोटो जो है पेरिडिज्म में काम आ जाता है, या सॉरी फोटोट्रोपिज्म में काम आ जाता है, इसलिए पढ़ लो। बाकी बहुत डीप में सिग्नलिंग वाले सेगमेंट में जाने की जरूरत नहीं है अगर आप सेट के अंदर प्लांट फिजियोलॉजी तैयार कर रहे हो, है ना। लाइट रिएक्शन अच्छे से आना चाहिए, डार्क रिएक्शन अच्छे से आना चाहिए, फोटो रेस्पिरेशन ठीक ठाक आना चाहिए, सी फोर साइकिल आना चाहिए, कैम पाथवे आना चाहिए, फोटोसिंथेसिस खत्म।
नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म में बेसिक आउटलाइन जो है पता होनी चाहिए। न्यूट्रिएंट को लेकर के जो न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी और ये सब चीज़ को again there is no need to go at a transporter level, basic ऊपर से सुपरफिशियल बहुत है, तो बहुत डीप नहीं जाना है। पता सब कुछ हो, कॉन्सेप्ट क्लियर हो, लेकिन इतना भी डीप ना चले जाओ कि एक ही सब्जेक्ट से निकलने में आपको महीनों लग जाए। That's it. Okay, Kalpana ji ने सब्सक्रिप्शन ले रखा है, बहुत बहुत बधाई और डेफिनेटली आप एंजॉय कर ही रहे होंगे। 20 दिसंबर से जो सीरीज़ स्टार्ट होने वाली है वो पेड है बेटा, सीरीज़ नहीं है वो, नई बैच है, ऑनलाइन प्रिपरेशन की तैयारी कराने की नई बैच है। हम नई जो है बैच लॉन्च कर रहे हैं जिसमें राजस्थान, मध्य प्रदेश, नॉर्थ ईस्ट के जो भी बच्चे हैं उन सभी को इस कोर्स में एडमिशन लेकर के अगर तैयारी करनी है तो उनको एक मौका दिया जा रहा है हमारे साथ जुड़ करके अपनी तैयारी करने का। और हम हिंदी, इंग्लिश सारी बातों का ध्यान रखेंगे कि अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो हिंदी भाषी है उसके लिए हिंदी भाषा का भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग, जैसे कि मैं अभी बात कर रहा हूँ, होता ही रहेगा। नोट्स के लिखने में भी आपको इसकी मदद की जाएगी, लेकिन हाँ ये बात अलग है कि अब अब हम सेल को कोशिका नहीं कह पाएँगे, है ना, ये वाला तो मुश्किल है, ठीक। ऊतक नहीं कह पाएँगे किसको, टिश्यू को, ये तो मुश्किल होगा। लेकिन बैच शुरू हो रही है और आपको आनंद आएगा, आप सारे कॉन्सेप्ट सीख लोगे and definitely it will help you in your final state eligibility test. ठीक है, thank you, thank you so much. और ये जो सीरीज अपनी है ये चलती रहेगी, डोंट वरी, ये सीरीज चलती रहेगी। जी नीलम जी, हम थोड़ा सा समय बदलेंगे, डोंट वरी, बदलेंगे। मास्टर सेट बैच ऐसी बैच है, सारे स्टेट के एग्जामिनेशन को, पैटर्न तो कुछ अलग है नहीं, यूजीसी ने जो नॉर्म्स दिए उसके हिसाब से सभी को सेम पैटर्न ही फॉलो करना है, ठीक है। तो इसलिए ये है मास्टर बैच जिसमें सारे अलग-अलग इंडिया के अंदर होने वाले एग्जाम्स को लेकर के जो ज़रूरत है वो तैयारी हो जाएगी, ठीक है। चलो, thank you, thank you so much, good bye. आपका कीमती वक्त देने के लिए धन्यवाद। अब मिलते हैं कल। तो देखिए शीला जी, आप कल सुबह 10 बजे के बाद से IFAS की जो वेबसाइट है उसके थ्रू आपको समझ में आ जाएगा कि कहाँ पर जाकर के एडमिशन लेना है। नहीं होगा तो फिर डेफिनेटली वीडियो के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा कि एडमिशन का प्रोसेस क्या है, ठीक है। चलिए, धन्यवाद।